गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आजकल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महानता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा ठीक है तुम कल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपिय अंदर आईए मैं बहुत कुशी कि आप मेरे घर आईए मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ दीदी आपने खा था कि आजकर लगबग सभी जगा कंप्यूटर का प्योग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और असान बना देता है या आप मुझे इंटरनेट के बारे में और अधिक बता सकती है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहां हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजे कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्यूटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आखडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है इंटरनेट के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे इंटरनेट के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजे इंटरनेट के विभिनिक शेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ है संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्दिता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन व्रतांत ओनलाइन भेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वो अन्य अध्यान सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोश, ओनलाइन उपलब्ध हैं इंटरνεट का प्रयोग परिटंस धलूं के विशह में जानकारी प्राप्ट करने में कर सकता है इसका प्रयोग चुट्टियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वर हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है इंटरेट जोड़ने के लिए हमें कुछ यंत्र वर नेटवर्क सेवा प्रदाता की आवश्यकता होती है इंटरेट जोड़ने के कुछ तरीके हैं Dial-Up Connection एकिकृत डिजिटल सेवा नेटवर्क इंटरनेट का सीधा उपियोग डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन को जोडने के लिए telephone line का प्रयोग करता है, computer modem का प्रयोग करता है, और घर की phone line को इससे जोडता है, internet सेवा प्रदाता के modem के लिए एक call की जाएगी, और link internet का उपयोग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा, यह internet से जोडने का पहला तरीका है, एकी कृत digital सेवा network, INSDN, INSDN dial up connection की ही तरह है, लेकिन यह digital phone line के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है, यह internet वो phone के एक ही समय उपयोग करने की अनुमती देता है, इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी modem की आवश्यक्ता होगी, INSDN सार्वजनिक टेलिफोन नेटवर्क पर व्यापक bandwidth के digital सेवा network प्रसारण को सक्षम बनाता है, जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है, इंटरनेट कनेक्शन को डायल करने या इंटरनेट में प्रवेश करने अथवा किसी अन्य नेटवर्क की आवश्यक्ता नहीं होती है, इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थाई bandwidth की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्चित करता है, केबल इंटरनेट की तरह DSL या broadband उच्चगती इंटरनेट सेवाएं प्रदान करता है, DSL तक्नीक एक ही फोन लाइन पर इंटरनेट वबाच्चीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उप्योग करने की अनुमती देता है, DSL इंटरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है, DSL इंटरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधार्भूत तत्वों का होना आवश्चक है, मौडम, इंटरनेट सेवाप्रदाता और ब्राउजर, मौडम एक यंतर है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने, वबेजने की अनुमती प्रदान करता है, यह यंतर कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है, इंटरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कमपनी है जो इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है, ब्राउजर एक सौफ्ट्वेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है कुछ लोकप्रिय ब्राउजर हैं, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी आप इंटरनेट से जुड़ने के लिए तार अत्वा बेतार तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं कंप्यूटर जो बेतार तकनीक का समर्थन करते हैं, उनमें वाइफाई कार्ड होता है वाइफाई कार्ड कम्प्यूटर और नेट्वर्क के मध्य बेतार संचार को सक्षम बनाता है मेरे कुछ दोस्तों के पास मोबाईल पर इंटरनेट की सुविधा है कोई मोबाईल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है Mobile पर इंटरनेट सुविधा प्राप्त करने के लिए आपको निमन चीजों की आवशकता होती है. एक mobile जो internet का समर्थन करता हो, एक mobile phone सेवा जो data संचरन का समर्थन करती हो. Phone पर इंटरनेट सेवाईं प्राप्त करने के लिए data setting के साथ mobile सेवा प्रदाता से खाता. 2G, 3G व 4G नेटवर्क का प्रयोग 2G, 3G व 4G में G-Generation अर्थात पीड़ी को दर्शाता है G के पहले की उच्च संख्या अधिक सूचनाय भेजने व प्राप्त करने की उच्च क्षमता दर्शाती है अर्थात तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्षमता 2G नेटवर्क संकीन बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं जो नाटकिये रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वा संचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं 3G तीसरी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है इसने उप्योग करताओं को मोबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोग करने के योग्य बना दिया है 3G नेटवर्क पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है अतह यह वाइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है 3G नेटवर्क पर इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते है सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पूर्ण करने वाला माना जाता है क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मुबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मुबाइल वो एंटरोइड मुबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते है साथधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रेयोग पहले मैनू का चैन करें फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें और ठीक चुने और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चैन करें सेवा से जुड़ने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं वाईफाई सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं सेटिंग वो कनेक्टिविटी का चैन करें फिर वाईफाई का चैन करें जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं उसका चैन करें यदि आवश्यक हो तो पास्वर्ट दर्ज करें Android फोनों में Internet सेट करने के लिए सबसे पहले Android स्मार्टफोन वर टाबलिट की सेटिंग मेनू पर खिसके यह किसी Android यंत्र पर App मेन्यू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी नॉटिफिकेशन बार से किया जा सकता है अब Settings मेन्यू में आप बेतार और Network Settings ढूंडे ज्यादतर यंत्रों में अधिक या अधिक Settings जो बटन उपलब्ध हो को चुने अब यदि आप बेतार और Network Settings पर पहुँच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड़ सकते हैं Mobile Internet, Wi-Fi Mobile से Internet को जोड़ने के लिए या तो आप Notification को नीची खीच कर Mobile Data विकल्प चुन सकते हैं अथवा आप Wireless और Network Settings विकल्प में More Settings विकल्प चुन सकते हैं उसके बाद Mobile Network बटन पर क्लिक करें जहां पर Mobile Data चेक बॉक्स पर चेक करेंगे जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन Mobile Internet से जुड़ जाएगा Android फोनों में भी Wi-Fi की सुविधा उपलब्ध है दीदी, उसे किस प्रकार जुड़ेंगे? बड़े असानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे Wi-Fi सेवाओं से जुड़ोगे सबसे पहले, नोटिफिकेशन मेन्यू में उपलब्ध मुबाईल Wi-Fi विकल्प को चुनोगे अब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपके पास Wi-Fi नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह है अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा अन्यथा आपको वह Wi-Fi नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पास्वर्ट की आवशकता हो तो उसे दर्ज करें और Connect पर क्लिक करें Mobile Broadband तकनीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं आपको एक डाटा कार्ड और एक डाटा प्लान के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशकता होती है आप अपना उपकरण और डाटा प्लान प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module SIM और SIM के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा प्रथम बार Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर राइट क्लिक करें ततपस्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उपयोग करता का नाम वो पासवर्ड टाइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet सहयोजित करने के लिए Notification एरिया में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोड़ने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification एरिया में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोड़ने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को Laptop से जोड़ सकता है क्या ये सही है दीदी? आप बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को Laptop से जोड़ सकते हो स्मार्टफोन वो Laptop को जोड़ने या Tethering पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi, Hotspot में परिवर्तित हो जाता है जिसे की आपका Laptop एकसेस कर सकता है Android Phone टाबलेट को Laptop से जोड़ने के लिए निम्न पदूं का अनुसरन करें पहले Wireless और Network Setting मेन्यो पर जाएं कुछ फोनों में Wireless Hotspot बनाने के लिए Apps मेन्यो में एप होते हैं अब जोड़ने वाले वहनिये Hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें आगे वहनिये Hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और Network का नाम सेट करो और अथवा Password सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए Wireless Network को Wireless Network के माध्यम से अपने Laptop के Network से जोड़े इंटरनेट के बारे में सीखना दिल्चस्ट नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भागए दिदी क्या आप जानती है कि हम इंटरनेट पर कुछ जूनते समय हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं www का अर्थ World Wide Web होता है World Wide Web मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि World Wide Web क्या है World Wide Web www World Wide Web का प्रतीक है World Wide Web में वेब उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याए वेब पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक वेब ब्राउजर का उप्योग कर पहुँचा जा सकता है टेलनेट, एफटीपी, इंटरनेट जुआ, इंटरनेट रिलेचाट, आई आरसी और इमेल सभी इंटरनेट का अंग हैं लेकिन यह सब World Wide Web का अंग नहीं है Hypertext Transfer Protocol एक विदी है जिसका प्रयोग वेब पन्नों को आपके कम्प्यूटर को स्थानांतरित करने में किया जाता है Hypertext के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेब साइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते हैं World Wide Web के अंग हैं Web Server, Web Browser, Web Page, Website, Web Address Web Server एक पदती है जो इंटरनेट पर अंतिम उप्योग करता तक विशह वस्तू या सेवाओं को उपलब्ध कराता है Web Servers वे कम्प्यूटर हैं जो Web Page को उपलब्ध कराते हैं प्रतेक Web Server का एक IP, पता वर डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्ज करते हैं कि यह है एक Web Server जिसका डोमेन नाम Google.com को निवेदन भेज देता है Web Browser एक Software अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग World Wide Web पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशह वस्तू को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें Web, फोटों, वीडियो व अन्य फाइलें आती है जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कंप्यूटर पर चलने वाला Web Browser एक ग्रहक है जो Web Server से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है Web Server सूचनाएं वापस Web Browser को भेज देता है जो परिनामों को कंप्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउजर को सहारा देते है Web Page वह हैं जिनसे World Wide Web बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के द्वारा अनुवादित किये जाते हैं Web Page या तो Sthetic अत्वा गतिक हो सकते हैं Sthetic प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशेवस्तू दर्शाते हैं गतिक प्रश्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विशे वस्तू दर्शाते हैं ये प्रश्ट आदर्श रूप से भाशा जैसे PHP, PURL, ASP या JSP में लिखे जाते हैं वेबसाइट एक दूसरे से संबंधित प्रश्टों का संकलन है सामाने तह यह या तो एक ही विशे पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशे उपर होते हैं वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है उसे होम पेज कहते हैं वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें एड्रेस प्रोटोकोल, डोमेन नेम तथा फाइल पाथ होता है सामाने तह इंटरनेट पर इसका प्रयोग वेब प्रश्ट, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है वेब प्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग हैं जो वर्ल्ड वाइड वेब सूचनाओ को ढूंडने के लिए बनाए गए हैं डाउनलोड, बुक मार्क और पास्वर्ड प्रबंधन वेब प्राउजर के सामाने लक्षन है इसमें क्रियाएं जैसे स्पेलिंग चेक, सर्च इंजिन टूल बार, टाब्ड ब्राउजिंग, एडवर्टीजमेंट, फिल्टरिंग और एच्टी एमल, एक्सेस बटन, पॉप अप और ब्लॉकिंग होती है अब हम विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर हैं, इंटरनेट एक्सपलोरर, फायरफॉक्स, क्रोम, ओपेरा, सफारी Internet Explorer Microsoft द्वारा तयार किया गया और Microsoft Windows के ओरिंटिंग सिस्टम के सहाइक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया यह विश्व भर में सरवादिक प्रयोग होने वाला ब्राउजर है यह ब्राउजर ओनलाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वह है इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउजर है क्या आप अपने कम्प्यूटर पर Firefox का प्रयोग नहीं करती हैं दीदी? हाँ ये वही है जो मैं अपने कम्प्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ Google Chrome Google द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अतिसुक्ष्म आकृती को परिश्कृत तकनीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है Opera Software ने 1996 में Opera Browser का विकास किया Opera अन्य Browser से छोटा है और ज्याद अतर अन्य Browser से बहुत तेज काम करने वाला है यह तेज है और यह कीबोर्ड, कई Windows Zoom functions वह अन्य के साथ आसानी से चलता है यह Java वह Java रहित दो रूपों में मिलता है इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदश ब्राउजर है सफारी ब्राउजर एपल आई एन सी द्वारा विक्जित किया गया है और Mac OS X में शामिल है यह सबसे पहले जनवरी 2003 में पब्लिक बीटा के नाम से जारी किया गया था यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है तीदी अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो स्टार्ट बटन पर क्लिक करो और प्रोग्राम पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो ब्राउजिंग विंडो दिखेगी सामाने तर वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते हैं टाइटल बार, वेब पेज वेब ब्राउजर का नाम दिखाता है इसमें तीन विंडो बटन होती हैं Minimize, Restore बटन या Maximize और बंद Address बार में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें इसमें Go या Refresh और Stop बटन होता है Go बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है Refresh बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है और Stop बटन एक्सप्लोरर द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है Address बार के Buy or Back वो Forward बटन होते हैं ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं Menu बार पर कई विकल्प होते हैं जैसे File, Edit, View, Favorite, Tools और Help Web Page क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं Status Bar, Website, Web Page की प्रगती या स्थिती के बारे में Waiting, Loading या Done दिखा कर बताता है Search Engine वह वेब साइटे हैं जिनका उदेश उस वेब साइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेब साइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है Google सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs, वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूंडने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खुंगते हैं निर्देशी का वेब साइट की डारेक्ट्री का उप्योग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्द सूचना के अनुसार वर्गी कृत की जाती है याहू डारेक्ट्री SE का उदाहरन है सर्च इंजिन इंटरनेट पर सूचना ढूंडने के ओजार हैं सर्च इंजिन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब प्राउजर का प्रेयोग कर खोलना पड़ता है साधारन ता, सर्च इंजिन एक शब्द या शब्दों के समुह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड्स कहते हैं। होज का परिणाम वेब प्रिष्टों का हो सकता है। चित्रों, सूचनाओं या अन्य प्रकार की फाइलों का हो सकता है। इन सर्च इंजिनों का प्रिणाम गुगल जो की सर्वादिक प्रियोग किये जाने वाला सर्च इंजिन है का प्रियोग करते हुए किसी चीज को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें। पहला वेब ब्राउजर को चालू करें। तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें। मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं। तो नीचे दर्शाय गए कीवर्ड टाइप करें। अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें। अत्वा एंटर बटन दबाएं। दिखाए गए लिंकों की सूची देखें जिनके साथ प्रतेक वेबसाइट का संक्षिप्त विवरण भी दिखेगा। सुसंगत लिंक पर क्लिक करें। यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं, तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें। अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं, उसके कीवर्ड टाइप करें। फिर सर्च बटन पर क्लिक करें। विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे। सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें। यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हूं, तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं। फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाय कोने पर क्लोज बटन दबाएं। अब रोहन मैं चाहती हूं कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो। बिलकुल, एवल यह बताईए कि क्या खोजना है। ठीक है, गूगल का प्रयोग कर ग्रामीन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो। स्टेप वन, वेब ब्राउजर खोलें। स्टेप टू, एड्रेस बार में www.google.com टाइप करें। स्टेप त्री, सर्च बॉक्स में Computer Literacy in Rural India टाइप करें। अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूं। चलो, अब हम मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं।